एक बहुत ही विचित्र, विशाल, अनुपम, अलौकिक स्थान Gajansoo में Kailakh Devta को समर्पित। कैलखनाथ भी वासुकी नाग के वंशज के ही माने जाते हैं और उन्हीं से एक हुए पैड़ देवता भी, जिन्होंने कहा जाता है कि सोजधार से तवी रिवर को लाया था, तो उन्हीं के वंशज में से कैलखनाथ और उनके नाम से ये एक वनस्थली जिसमें बहुत ही प्राचीन काल के बहुत ही बूढ़े बूढ़े Jiopota के पेड़, Jiopota जिसको Sanskrit में कहा गया Putrjeevak, child life tree, Indian amulet tree. और कहा जाता है कि 17 जून 1822 में महाराजा गुलाब सिंह का जो राज तिलक हुआ इसी पेड़ के नीचे हुआ था। इसीलिए उस जगह को जहां पे इस पेड़ के नीचे महाराजा गुलाब सिंह का राज तिलक हुआ था उसको कहा जाता है Jiopota घाट, चिनाब नदी के किनारे अखनूर में। लेकिन जो आज मैं आपको बता रहा हूं Kailakh देवस्थान, जहां पे देख रहे हैं आप सामने कितना बड़ा मोटा तना, ये है Jiopota Putrjeevak, child life tree, Putranjiva roxburghii. और किस तरह से ये एक मान्यता और इसको एक किस आस्था के साथ कपड़ा भी बंधा हुआ है और इसकी उम्र भी जो है 200 साल से कम नहीं होगी। बहुत ही विशाल पेड़ है ये। और देखिए ऊपर तो छत में से भी इसको जगह दी गई है ऊपर जाने के लिए। और जो मेन, अ, मंदिर है Kailakh Devta का, इसमें भी आप एक पेड़ देख रहे हैं और इस पेड़ का जो तना है ये भी आस्था का केंद्र है और किस तरह से श्रद्धा का इसमें एक निवास है और किस तरह से लोग यहाँ आकर के माथा टेकते हैं। लेकिन ये जो, अ, पेड़ है ये Jiopota का पेड़ नहीं है या Putrjeevak पेड़ नहीं है, Putranjiva roxburghii नहीं, ये है एक और इंपॉर्टेंट धार्मिक पेड़ जिसको कहते हैं Varuna, Dogri में कहते हैं Barna. और इसकी पहचान क्या है कि एक पत्ता तीन पत्तियों से बना होता है। तो ये छत के ऊपर जाकर के एक विशाल पेड़ के रूप में जो विकसित है, इस पेड़ को भी मैं दिखाना चाहूंगा। तो यूं ही आप इस स्थली में आते हैं तो मैं कहूंगा कि ये Gajansoo के इलाके की बेहतरीन उम्दा एक sacred Grove Putranjiva roxburghii को समर्पित, और जिसमें सिर्फ Putranjiva roxburghii ही नहीं पर इसके अलावा यहाँ पे बहुत विशाल जामुन का पेड़ भी आप देख पा रहे हैं और साथ में बहुत से पेड़ जो हैं वो हमारे गूलर के हैं, जिसको डोगरी में Rumbal भी कहा जाता है, फाइकस रेसमोसा। और साथ में ही जो पेड़ हमने अंदर आपको दिखाया, जो कैलख मंदिर के अंदर से निकला हुआ, वो ये पेड़ है जिसको कहा जाता है बारना या Varuna. तो यहाँ पे इस मेन जो मंदिर है, इसमें दो पेड़ जो हैं वो आस्था का केंद्र है। एक तो ये है जो Jiopota है और दूसरा पेड़ ये जो अंदर से निकला है, इसको बोलते हैं Varuna, Barna Crateva religiosa, रिलीजन के साथ जुड़ा हुआ पेड़। चूंकि हम 75वां वर्ष जो आज़ादी का अमृत महोत्सव मना मना रहे हैं, तो उसके संदर्भ में जो हमने ये एक सर्वे सर्वेक्षण शुरू किया है, पेड़ पौधों की वन स्थलियों का निरीक्षण करना और वहाँ के वनस्पति किस तरह से लोगों ने आस्था के साथ जोड़ करके उसको अपनी आस्था के साथ बांधा है, उसमें ये एक विलक्षण स्थली और जो दो दिन पहले एक बहुत बड़ा तूफान जो है Jammu शहर में आया, उसी का एक फलस्वरूप ये एक बहुत बड़ा विशाल Jiopota Putranjiva roxburghii ये धराशायी भी हो गया है इसी पेड़ कुंज में। लेकिन अभी भी यहाँ पे विशाल पेड़ जो हैं खड़े हैं और उसी की कड़ी में अगर हम गौर से देखें तो यहाँ पे Mallotus philippensis, Kampillak के पेड़ भी हैं, आम के पेड़ भी हैं, बहुत बड़ी विशाल यहाँ पे शीशम दरख्त भी है। और इसके अलावा विशालतम, मैं कहूँगा Jammu के विशालतम Jiopota के पेड़ सिर्फ इस स्थली में है। और नीचे हम देख पा रहे हैं इसकी नई रीजनरेशन, वो भी काफ़ी परफ्यूज रीजनरेशन है। तो एक किस्म का ये Jiopota जहाँ Putrjeevak पेड़ कुंज है और एक मिनी वनस्थली, इसमें ब्रैंकड़ भी है अड़ूसा। आ, उसके साथ साथ आप जब आगे चलते चलेंगे तो आपको इसमें और भी कुछ, ये एक और आ, दिख रहा है इसको कोई एक बहुत बड़ी विशालतम मुझे लग रहा है, ये मलूंगड़ की बेल।